दोस्तों, अगर आपको भी सीखना कुछ इस प्रकार का हैप्पी Diwali Photo Editing आप स्क्रीन पे देख सकते हो, तो इस वीडियो को आपको पूरा एंड तक देखना होगा। बिल्कुल न्यू ट्यूटोरियल है, तो इस वीडियो को पूरा आपको एंड तक देखना। चलिए बिना देरी के वीडियो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले picsart एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है और एडिट अ फोटो पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ से अपना एक बैकग्राउंड आपको दूंगा दिवाली का, उसको आपको यहाँ पर ऐड कर लेना है। अब आपको यहाँ से ऐड फोटो पे क्लिक कर देना है और जो आपकी फ़ोटो है उसको आपको यहाँ पर ऐड कर लेना है। साइज़ को यहाँ पर आपको फुल कर देना है और रिमूव बीजी पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। थोड़ा सा आपको वेट करना है, ऑटोमेटिक आपका यहाँ बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा और इसको आपको नॉर्मल साइज कर लेना, थोड़ा देख सकते हो जितना मैंने यहाँ पर रखा बीच में इतना आपको इसको रख लेना है। स्टिकर वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ से शैडो वाले ऑप्शन पे जाना है और नीचे की तरफ इस पीएनजी को आपको लगा देना है। जो आपकी शैडो के पीएनजी है इसको आपको शूज़ के यहाँ लगा देना है। तो यहाँ पर मैं इसको लगा देता हूँ और इसके बाद आपको क्या करना, ऊपर एक टू कॉपी आइकन है देख रहे हो, आपको उस पर क्लिक करना है। इसका एक डुप्लीकेट आपको लेयर भी ले लेना है और इसको भी आपको दूसरे शूज़ पे जाके अपना मूव डाउन इसको कर देना है। तो ये आपके देख सकते हो पैरों के नीचे यहाँ शैडो आ जाएगी। अब आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हो। अब आपको ऐड फोटो पे यहाँ से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ पीएनजी दूंगा, जैसे कि बैलून वगैरह की, तो इन पीएनजी को आपको ऐड कर देना है। तो यहाँ से मैंने ये वाली पीएनजी ऐड करी। साइज को आपको यहाँ छोटा कर लेना है और इधर कॉर्नर में इसको आपको लगा देना है। इसके बाद आपको ऊपर टू कॉपी आइकन पे क्लिक करना है, इसका डुप्लीकेट आपको लेयर लेना है और इसको भी आपको राइट साइड में भी पीएनजी को लगा देना है। अब आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। अब आपको ऐड फोटो पे दोबारा से क्लिक कर देना है। अब आपको कुछ पीएनजी दे दूंगा जो कि दिए की होगी, देख सकते हो, इसको आपको ऐड करना है और इसको आपको यहाँ पर लगा देना राइट साइड में। इसके बाद आपको टू कॉपी आइकन पे क्लिक करके डुप्लीकेट इसकी लेयर लेनी है, इसको लेफ्ट में भी आपको लगा देना है और इसके बाद आपको राइट पे क्लिक कर देना है। बिफोर एंड आफ्टर आप फोटो देख सकते हो। अब आपको ऐड फोटो में दोबारा जाना है। अब आपको फुल जेडी वाली पीएनजी दूंगा और एक यहाँ पर फायर वाली पीएनजी दूंगा, दोनों पीएनजी आपको लेना है और यहाँ पर पहले इस पीएनजी को यहाँ लगा देना। आपको ऊपर आपको एक इरेज का आइकन मिल जाएगा, उस पर आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अपने हैंड पे से इस पीएनजी को आपको इरेज कर देना है। तो जैसे मैं यहाँ पर इरेज कर रहा हूँ ऐसे यहाँ पे आपको भी कर लेना है। सारी पीएनजी आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, जाके डाउनलोड कर लेना। और लाइटरूम और picsart दोनों एप्लीकेशन आपको वहाँ मिलेंगे, वो भी डाउनलोड आपको कर लेना है। ब्लेंड ऑप्शन पे जाके ये वाली जो पीएनजी इसको आपको ब्लेंड कर लेना है स्क्रीन, और यहाँ पर इस फुल जेडी पीएनजी पे इसको लगा के राइट पे क्लिक कर देना है। अब आपको ऐड फोटो पे दोबारा चले जाना है यहाँ से।
अब आपको यहाँ पर एक टेक्स्ट पीएनजी दे दूंगा हैप्पी दिवाली की, इसको आपको लेना है, ऊपर की तरफ लगा देना है। इसको लगाने के बाद इसको ऊपर राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और डन कर लेना है। तो आपका फोटो यहाँ पर देख सकते हो तैयार हो गया है। और यहाँ से अब आपको क्या करना है, टूल्स वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ से रिसाइज पे जाना है और यहाँ से इस फोटो का आपको मैक्सिमम रिसाइज डाल देना है। पहले आपको जितना भी कोई सा भी नंबर डाल देना है, इसके बाद आपको यहाँ शो कर जाएगा आपका रिसाइज, उसके बाद वो आपको डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ से ड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, थ्री डॉट पे आपको क्लिक करके फोटो को सेव कर लेना है और यहाँ से आपको मोर ऑप्शन पे क्लिक करके फोटो को लाइटरूम एप्लीकेशन में शेयर कर देना है। लाइटरूम एप्लीकेशन आपको दोनों टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, तो डाउनलोड कर लेना और पीएनजी वगैरह भी वहीं आपको मिल जाएंगे। और भी फोटो एडिटिंग मैंने करी है दिवाली के ऊपर, तो आप जो वो भी जाके चेक कर सकते हो, एंड स्क्रीन पे आपको मिल जाएगा। अब आपको एक प्रीसेट दूंगा, देख सकते हो ये रहा। और ऊपर आपको कॉर्नर पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है, कॉपी सेटिंग पे आपको क्लिक करके राइट पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ से अपनी फ़ोटो पे चले जाना है और अब आपको यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको पेस्ट सेटिंग कर देना है। तो आपका फोटो यहाँ वन क्लिक के अंदर रिटच हो जाएगा, देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर। सारी पिंस आपको प्रीसेट वगैरह सारा टेलीग्राम पे जाके डाउनलोड कर लेना है, टेलीग्राम को आपको ज्वाइन कर लेना है। लाइटरूम एप्लीकेशन picsart दोनों आपको मिल जाएंगे वहाँ पे, उनको भी डाउनलोड कर लेना है और व्हाट्सअप चैनल मैंने बनाया उसको भी आपको ज्वाइन कर लेना है। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ।